हलोई का स्वालवाइब आपका स्वागत है निलम्स रेशीपी चाइनल आज हम बना रहे है है ईदराबादी चीकन सिख़्िफाइब देखते हैं चिकन 65 बनाने की इंग्रेडियंस यहाँ पर मैंने आदा किलो चिकन के पिसिस लिए है यह बोनलेस हैं चिकन 65 बनाने के लिए हम बोनलेस चिकन यूज़ देखे एक चमज दही, एक चमज जिंजर गार्लीक पेस्ट, एक चमज ब्लाइक पेपर पाउडर फिर में आपे बाइंडिंग के लिए ले रहे हूँ दो चमच मैदा, दो चमच कॉर्ण फ्लावर, एक चमच राइस का आटा फिर में आपे एक अंडा ले रहे हूँ स्वादनुसार नमक, आधा लेमन का जूस एक चमच में आपर कोरियंडल पाउडर लेनके धनिया पाउडर लिया है एक चमच गरम मसाला और कलर के लिए में आपे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का यूस करें हूँ सबसे पहले हम चिकोन को मैरेड़ करेंगे साधनुसार हम नमक, जिंजर गार्लिक पेस्ट, दही, ब्लैक पेपर पाउडर, दो चमच मैदा, दो चमच कॉन फ्लावर, एक चमच चावल काटा, एक चमच धनिया पाउडर, एक चमच गरम मसाला, दो चमच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, लेमन जूस, बाइंडिं के लिए एक अंटा, ये सारे उग्डेयन्स हम हाथ सही मीक्स करेंगे, चिकोन को सारा कोटीम, इले लगना चाहिए, सारे मसाले चिकन पराच्छे से कोट हो गये है, इसे आप ब्रेस्ट करने के लिए हम आदा घंटे के लिए छोड देंगे, सब्सक्राइब टू मैं चैनल, चैनल सब्सक्राइब करते ही, बेल की घंटी बच जाएगी and हिट दे बेल आइकोन, सो दाट गेट नोटिफाइब फर्स फर ओल मैं निव वीडियोज यहाँ पर हमने धीमियाज पर तेल अच्छे से बॉल कर लिया है, अब एक पीस हम तेल में छोड़ देंगे चिकेन के पीसेज हम धीमियाज पर पाच मिनिट अच्छे से फ्राइ करेंगे दीमी आज पर हमने अंदर बहार से चिकन के पीसेज अच्छे से फ्राइ कर लिये है अब हम ग्यास का फ्लेम फास करेंगे और दो मिनिट क्रिस्पी होने तक फ्राइ करेंगे यहाँ पर दो मिनेट चिकन की पीसिस अच्छे से फ्रै हो गये हैं और बहुत ही क्रिस्पी हो गये हैं इसे आप हम टिशू पेपर पर निकालेंगे इसी तरह दुसरा लाड़ी भी आप हम फ्रै कर लेंगे यहाँ पर सारे चिकन की पीसिस हमने फ्रै करके ले लिये हैं काफी क्रिस्पी और कलर भी अच्छा आ गया है अब हम चिकन सिक्स्टी फाइ का सौस बनाएंगे इसके लिए मैं यहाँ पर कड़ाई रख दी हैं कड़ाई पर हम दो चम्मज तेल आड़ करेंगे तेल अच्छे से गरम हो गया है अब हम इसमें डालेंगे 10 लसुन की कलिया मैंने बारिक चॉप कर लिया है तो में हम तेल में से भून लेंगे तेल करेंगे तिन मिर्श मैंने बीच में से कट कर लिया है करिल्यूस करिल्यूस का स्वाथ चिकन 65 में बहुत अच्छा था है इसलिए हम यहां पर ज्यादा करिल्यूस का यूज करेंगे यहां बनाने के लिए हम यहां पर ले रहे है एक चम्मच दही फिर इसमें हम दो चम्मच टैमेटो के चप डालेंगे चम्मच रेट चिली सॉस कलर के लिए में यहां पर कश्मिरी लाल मिर्स का पाउडर यूस कर रही हूं अगर आपके पास फुरूट कलर है तो आप वो भी इस्तमाल कर सकते हैं यहां अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे अब हम तेल में सॉस आड़ करेंगे लेमन जूस करेंगे तेल में अच्छे से मिक्स करेंगे उपर से हम थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल करेंगे आप चाहो तो सोया सॉस भी इसमें आड़ कर सकते हैं अब हम फ्राइ किये हुए चिकन की पीसेस सॉस में आड़ करेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे सॉस में चिकन के पीसेस ज् लादर के लिए हम नहीं रखेंगे सिर्फ दो मिनेट ही मिक्स होने तक हम रख लेंगे आपे रेडी हो चुकिए हमारी क्रिस्पी टेस्टी और स्पाइसी चिकन सिक्स्टिफाई की रेसिपी नाव रेडी टु सर्व आप धर पे जरूर ट्राइ कीजिए हैद्राबादी चिकन सिक्स्टिफाई रेसिपी और मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राब करना ना भूलिए इसी तरह खाते रहिए मुस्कुराते रहिए हिल्दी रहिए और प्यार पढ़ते रहिए